वाग में माता अहिल्यावाई होलकर की 296 जन्ती बड़े धूमदाम से मनाई गई इस मौके पर तूला के नगर विधायक प्रेमपाल धंगर भी मौज़ुद रहे कि अजए मौके देश में पूरे राष्ट में जो फुनिस लोगा नोग माता अहिल्यावाई होलकर की जन्ती की उप्लक्ष में आज हम मनाने के लिए पश्तेत हुए ऐसी हमारी फुनिस लोगा लोग माता अहिल्यावाई खूलकर की चड़ों में सुरिद्दा सुमन अर्षप करते हुए सभी समाज के बंद्वों को साधवाद और धंदवाद देते हुए को समाज के सभी लोग और सहर समाज के लोग यहाँ पर एकरते हुए जिन्होंने आज जहनती मनाने का काम किया है लंबे समय से वो उनका जनम 31 मई 1725 में हुआ उनका लालन पालन बहुत गरीवी में हुआ उनके शसुर मलारा होलकर उनके बेटे खांडे रा होलकर उनके नित्रत में उन्होंने शासन किया उनकी पती की मृत्यू शसुर की मृत्यू और जैसे बेटे की मृत्यू भी क्योंकर वो न्याई की देवी कही जाती थी उनके उन्होंने उनको हातियों के पेरों से कुचलवा करके उनकी धंड देने का काम किया ऐसी न्याई की देवी हमारी पुनिस लोका लोकमाता हिल्या भी हुलकर जुनोंने अभी हमारे विधायक जी ने बताया था कि काफी मठ बनवाए 12672 मठों का निर्मान किया क्योंको अगल सासक रहे थे उन्होंने हमारे देश के अंदर जितने भी मठ थे मंदिर थे उन्हें तुड़बा दिया था पुर्णर निर्मान के लिए हमारी देवी एहल्या भाई घोलकर ने वीड़ा उठाया अब पूरे देश के अंदर पूरे राष्ट के अंदर उन्होंने साशन किया और उनके हम बंसज हैं जो आज यहांपर पर हम यह कतिट्ट Laser करके उनकी पुनिति विष्ञ और जहनती मनाने के लिए उपस्तित हैं कि अमने समयों में एक सेबा का भाव करके हम सब लोग शम्वर्पति विष्ञ सैल का लोग कि देखिए प्राता समर्णियें पुनिश लोका पुझ देवी माता लोक माता जी के आज जन्व जन्ती अफसर पर पुरे देश पुरे राष्ट की सर्व समाज की तरह हम सब लोग भी पुझ माता के चड़ों में नमन करकर कृतकिता और गौर्वानमित भाव को अन्भव कर रहे हैं जहां अनेक प्रकार की राज सत्ताओं के इत्यास में राजा रानियों के पराकरम युद्ध की नीती उनके सामराज विस्तार के इत्यास के पन्ने धर्ज है वहां पुझ लोक माता भारती और विश्व इत्यास की एक मात्र ऐसी शासन विवस्ता की प्रमुक थी मैं उनको शासि का कहने में संकोच करूंगा के जिनको उनके समाज ने पूरे भारत ने लोक माता का दरजा दिया एक माता सबसे बड़ार दरजा रखती है मां निश्वार्त वाब से जैसे सिसु को अपने घर्म में पालती है उसके बाद अपने खून से और अपने दूज से उसको सिंचित करती है ऐसी लोक माता ने अपनी प्रजा अपने देश की अपने राजी की सीमाओं के निवासियों की सेवा करी मात्रत्तों के साथ उनका लालन पालन किया से एक एक ऐसी शासिका ऐसे काल खंड में जहां महलाएं अत्येंत विपरित परिस्तित्यों में थी जवानी में बहुत ही अलप वस्षा में उनके जीवन साथी उनके पती का साथ चूट गया उनके जबान पुतर का साथ चूट गया दामाद की मृत्यू हो गई बूरा सुसर की मृत्यू कितने लोकमाता देवी के कंधों पर कितने कितने वड़े भजरपात हुए देश में आकरांताओं का समराज जिता बिरोधियों से आकरांताओं से राजिकी सीमाओं को सुरच्छित करना प्रजा के प्रती करतब बोत के सा लालन पालन करना लोकमाता ने जो इत्यास में अपना कृतित्व हम सब के सामने रखा है योगों योग भी जाएंगे उनके कृतित्व को कोई समाज भुला नहीं पाएगा लोकमाता अल्यावाई होलकर जी ने समाज की और अपने राजिकी सीमाओं से आगे भढ़कर काम कि गया में बनारस में कासी में चारोध हम में हरिद्वार में अमरनाज जी में कोई ऐसी जगह रामेश्वर में सारे जोतिलिंगों में कोई स्थान ऐसा नहीं रहा जहां लोकमाता हिल्यावाई होलकर जी ने धर्मारतियों के लिए धर्मशालाएं कुएं भावडी धर्मशाल हैं मार्ग ऐसा कोई काम नहीं छोड़ा लोक माता लिया भाई होलकर जी का कृतित और उनके प्रती भारती अन्ता पार्टी के सिर्षत नेत्वत ने बिनर्म कृतग्यता ग्यापित करते हुए उनकी स्मृती में डाप टिकेट जारी हुई हैं सिक्के जारी हुए हैं यह सब त नहीं होता वह सेवक से भी भड़कर एक होता है उत्तम एक होता सर्वत्तम सासक अगर सेवक भाव से तो उत्तम है लेकिन सासक अगर मात्रत भाव से है प्रजापालक मात्रत भाव से है उससे बड़ा दर्जा किसी का नहीं होता जो प्राता असमानिये पूझ लोक माता हिल् संग्धन के लोग हैं समाज के सब लोग हैं सब पूचिए लोक माता इल्या वाई होलकर जी के प्रती स्रद्दा रखने वाले हम सब लोग आज अपनी बिनर्म करता कि श्रदांजली उनके प्रती नमन उनके चड़ों में बंदन करते हैं अब जनुद्दब पर मैं माते स्री के चड़ों में रादर नमन करता हूं और सभी देश राशियों को सबी सच्छ महाज की महाँ को हार दिक बदाईयों कमकाप ना देता हूं मैं इस अफ़त पर अगारे हमारे हमारे संदर मिधायक मानी मसीद मनी तशिया जी और कुछा बदाईयों कि तेरी देंपाजी धंगर साफ एवं हमारे नगर जिलांद्यक्स पिराके संच्छ वाजी और सभी समाज की लोग पस्कित विए में का सादर हुनना स्वागत करता ह हो बहुत हो नहीं पतनवा दिता है यह हैं जबारत जश्राइब